नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
राज्यपाल चुनाव आयोग का निर्णय बताए या राष्ट्रपति शासन लगाए, यूपीए ने खोला मोर्चा। Jharkhand में कई दिनों से जारी सियासी ड्रामा रविवार शाम पीक पर पहुंच गया है। चार दिनों की प्रतीक्षा के बाद सत्ता पक्ष का धैर्य जवाब दे गया। झामुमो और कांग्रेस ने अब राजभवन के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। प्रेस वार्ता कर दो टूक कह दिया है कि राज्यपाल रमेश बैस अपना निर्णय बताए या Jharkhand में राष्ट्रपति शासन लगा दे। मुख्यमंत्री आवास में रविवार शाम बैठक के बाद सत्ताधारी दलों ने मीडिया से बात की। इसमें राजभवन पर जमकर निशाना साधा गया। Jharkhand सरकार के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा, हम पूर्ण बहुमत में हैं, हमारे पास 50 से अधिक विधायक हैं। राज्यपाल प्रदेश की जनता को संशय में नहीं रखे। चुनाव आयोग का जो फैसला आया है उसे बताए। अगर इनकी इच्छा है तो धारा तीन सौ छप्पन का उपयोग करे। Jharkhand में तीन सितंबर तक हल्के से मध्य दर्ज की बारिश के आसार हैं। इस दौरान मौसम विभाग ने 30 अगस्त तक के लिए येलो अलर्ट जारी कर दिया है। रविवार को रांची समेत कई जिलों में बारिश हुई। इस क्रम में वज्रपात की चपेट में रांची के बुढ़मू प्रखंड में ग्यारह बकरियां आई, इनमें से पाँच की मौत हो गई। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार रांची, रामगढ़, बोकारो, पश्चिमी सिंहभूम, साहेबगंज, जामताड़ा, पाकुड़, सिमडेगा, देवघर, dumka, गोड्डा, गिरिडीह, गुमला, Kodarma, चतरा, धनबाद, गढ़वा, लातेहार, पलामू, लोहरदगा, हजारीबाग, खूंटी एवं सरायकेला में मेघ गर्जन हो सकता है। ऑनलाइन हाजिरी नहीं बनाने वाले शिक्षकों पर सख्ती होगी। ऑनलाइन हाजिरी नहीं बनाने वाले शिक्षकों पर सख्ती की जाएगी। जिले के शिक्षा पदाधिकारियों को ऑनलाइन हाजिरी सुनिश्चित करने का निर्देश उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने दिया है। ऐसा नहीं करने वाले शिक्षकों को तत्काल शो काज करने का भी निर्देश दिया गया है। वहीं उपायुक्त के निर्देश के बाद शिक्षकों को शो काज दिया भी जा रहा है। उपायुक्त ने बीआरपी और सीआरपी को हर माह अनिवार्य रूप से स्कूलों का भ्रमण करने का निर्देश दिया है। सभी बीआरपी सीआरपी को अधिकतम स्कूलों का भ्रमण कर रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है। वहीं अभिभावकों से खतियान, वंशावली और आधार कार्ड लेकर सभी को प्रज्ञा केंद्र भेजने का निर्देश दिया है। शिक्षकों को 8 सितंबर तक दस्तावेज अभिभावकों से ले लेने को कहा गया है। रांची, बोकारो व गिरिडीह में मिले स्वाइन फ्लू के चार मरीज। Jharkhand में स्वाइन फ्लू N one H one के चार मामले सामने आए हैं। इनमें रांची में दो तथा बोकारो और गिरिडीह जिले में एक एक मरीज पॉजिटिव पाए गए हैं। मामले सामने आने के बाद स्वास्थ्य विभाग हाई अलर्ट मोड पर आ गया है। सभी सिविल सर्जनों को बचाव तथा मरीज मिलने पर उपचार को लेकर सभी आवश्यक कार्रवाई करने के निर्देश दे दिए गए हैं। मिली जानकारी के अनुसार रांची में संक्रमित पाए गए मरीजों में एक महिला दीपा टोली तथा दूसरी पश्चिमी बंगाल के पुरुलिया जिले की रहने वाली है।
बोकारो में पाया गया बुजुर्ग धनबाद का रहने वाला है। वहीं गिरिडीह में मिले चौथे मरीज की जानकारी अभी नहीं मिल पाई है। रांची में मेडिका अस्पताल में भर्ती मरीजों का पहले कोरोना टेस्ट कराया गया, लेकिन उनकी रिपोर्ट निगेटिव आई। इसके बाद चिकित्सकों ने स्वाइन फ्लू की जांच कराई तो रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। Hemant Soren के पक्ष में नीतीश का जदयू। नीतीश कुमार की पार्टी जदयू की Jharkhand प्रदेश कार्यकारिणी की रविवार को हजारीबाग के पैराडाइज रिसोर्ट में हुई। इस बैठक में पार्टी नेता केंद्र सरकार व भाजपा पर हमलावर हुए। बैठक में कई प्रस्ताव पारित किए गए, जिनमें आठ संगठनात्मक प्रस्ताव शामिल हैं। बैठक में प्रदेश प्रभारी सह बिहार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार भी शामिल हुए। राज्यसभा सदस्य सह पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष शिरू महतो की अध्यक्षता में हुई बैठक में कहा गया कि बिहार में नीतीश कुमार के नेतृत्व में बनी महागठबंधन की सरकार को अपदस्थ करने का प्रयास किया गया, जिसकी पार्टी निंदा करती है। अंकिता हत्याकांड, अर्जुन मुंडा की मांग, हत्यारों को मिले फांसी। dumka की छात्रा अंकिता को जिंदा जलाने के मामले पर सियासत तेज हो गई है। विपक्ष इस मामले को लेकर हेमंत सरकार को कटघरे में खड़ा कर रहा है। पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी ने सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि शाहरुख की सनक की शिकार हुई अंकिता की जान बचाई जा सकती थी अगर उसे भी बेहतर इलाज मिल पाता। एक ओर रांची में हुए उपद्रव में घायल नदीम को राज्य सरकार एयर एम्बुलेंस से सरकारी खर्च पर दिल्ली भेज मेदांता में इलाज करवाती है, वहीं अंकिता को रांची भेजने तक की व्यवस्था नहीं कर पाती। वहीं केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने ट्विटर पर कहा है कि ये बहुत दुखद है, आखिरकार dumka की बेटी अंकिता रांची के रिम्स में जिंदगी की जंग हार गई। शाहरुख नामक वहशी युवक ने उसे पेट्रोल छिड़क कर आग के हवाले कर दिया था। राज्य सरकार फास्ट ट्रैक कोर्ट का गठन कर हत्यारों को फांसी की सजा दिलाए। अंकिता को अश्रुपूर्ण श्रद्धांजलि। Jharkhand में बच्चों और महिलाओं को मिलने वाले पोषाहार की बंगाल में चारे के रूप में हो रहा था इस्तेमाल। Jharkhand सरकार द्वारा बच्चों और महिलाओं को मुफ्त दिए जाने वाले पूरक पोषाहार कथित तौर पर पश्चिम बंगाल में मुर्शिदाबाद जिले के एक छोटे से चारा कारखाना में इस्तेमाल होने का मामला सामने आया है। पुलिस ने आरोपी कारखाना मालिक को शनिवार को गिरफ्तार कर लिया। फैक्ट्री फरका के दुर्गापुर इलाके में स्थित है। स्थानीय पुलिस की ओर से इस बारे में जानकारी देते हुए बताया गया है कि आरोपी की पहचान गौतम भगत के रूप में हुई है। आरोप है कि उसके द्वारा बनाए गए चारे में Jharkhand में एकीकृत बाल विकास सेवा केंद्रों से छह साल तक के बच्चों, गर्भवती महिलाओं और माताओं को वितरित किए जाने वाले पूरक पोषाहार का इस्तेमाल किया जा रहा था।
स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने भाजपा को कहा, दम है तो लगाओ तीन सौ छप्पन। Jharkhand में राजनीतिक उथल पुथल के बीच राज्य के स्वास्थ्य मंत्री और कांग्रेस नेता बन्ना गुप्ता ने रविवार को भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाले केंद्र को राज्य में संविधान का अनुच्छेद तीन सौ छप्पन लागू करने की चुनौती दी है। एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए मंत्री ने कहा, यह Jharkhand सरकार को अस्थिर करने की एक पूर्ण नियोजित साजिश है। हम राज्यपाल से जानना चाहते हैं कि अगर चुनाव आयोग ने कुछ भेजा है तो उसे सार्वजनिक किया जाना चाहिए। ईडी ने महीनों तक छापा मारा है, लेकिन कुछ नहीं मिला। हमारे पास पूर्ण बहुमत है। भाजपा में हिम्मत है तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन लागू कर राज्य सरकार को उखाड़ फेंको, नहीं तो बकवास बात नहीं करनी चाहिए। धनबाद में गश्ती दल पर हमला मामले में Jairam mahto समेत तेईस आरोपी। बलियापुर थाना के गश्ती दल पर हमला करने के मामले में दर्ज प्राथमिकी में खतियानी आंदोलनकारी Jairam mahto, पूर्व विधायक आनंद महतो के पुत्र व मासस के केंद्रीय सचिव बबलू महतो, मार्क्सवादी युवा मोर्चा के केंद्रीय कार्यकारी अध्यक्ष जगदीश रवानी समेत तेईस लोग नामजद तथा 600 से 700 अज्ञात आरोपी बनाए गए हैं। नामजद अभियुक्तों में जिला परिषद सदस्य श्वेता कुमारी भी शामिल हैं। घायलों को गोल्डन आवर में अस्पताल पहुँचाने वालों को पाँच हजार रुपये। सड़क हादसे में गंभीर रूप से घायल व्यक्ति की सहायता करने और गोल्डन आवर में अस्पताल पहुँचाने में मदद करने वाले नेक व्यक्ति को प्रोत्साहित करने के लिए अब नकद के रूप में पाँच हजार रुपये और प्रशस्ति पत्र दिया जाएगा। यह योजना राज्य में 26 अगस्त से लागू कर दी गई है। मुख्यमंत्री का अनुमोदन मिलने के बाद परिवहन सचिव सह परिवहन आयुक्त के के सोन ने आदेश जारी किया है। योजना के बेहतर संचालन के लिए एक राज्य स्तरीय अनुश्रवण समिति और एक जिला स्तरीय मूल्यांकन समिति भी गठित की गई है। सरकार गिराने में जुटी है बीजेपी, मंसूबे नहीं होंगे पूरे, कांग्रेस प्रभारी। Jharkhand में सियासी हलचल के बीच रांची आए कांग्रेस प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे ने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। कहा कि राज्य की जनता द्वारा चुनी गई लोकप्रिय सरकार को गिराने के प्रयास में भाजपा हर वक्त जुटी है, लेकिन उनके मंसूबे कभी कामयाब नहीं होंगे। वहीं बदलते राजनीतिक घटना चक्र के बीच मुख्यमंत्री Hemant Soren कांग्रेस प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे से मिलने खुद रांची के गेस्ट हाउस पहुँचे। दोनों नेताओं के बीच बंद कमरे में करीब एक घंटे बातचीत हुई। इस दौरान वर्तमान राजनीतिक हालात को लेकर दोनों नेताओं ने मंथन किया। सूचना के मुताबिक दोनों नेताओं ने भावी कार्य योजना पर बातचीत की है। Jharkhand में सोरेन परिवार को पांचवी बार लगा झटका। राज्यपाल रमेश बैस ने ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में मुख्यमंत्री Hemant Soren की सदस्यता रद्द करने का फैसला सुनाया है। इन्हें भी अब सीएम की कुर्सी फिलहाल छोड़नी पड़ेगी। इस फैसले के साथ ही Jharkhand में राजनीतिक गतिविधियाँ तेज हो गई है। Jharkhand में यूपीए की पिकनिक पॉलिटिक्स शुरू हुई तो वहीं लोगों के बीच यह चर्चा तेज हो गई है कि सोरेन परिवार की किसकी नज़र लग गई।
सोरेन परिवार में पिता पुत्र मुख्यमंत्री बने, लेकिन किसी ने अब तक पाँच साल का कार्यकाल पूरा नहीं किया। बता दें, Jharkhand गठन के बाद एकमात्र मुख्यमंत्री रघुवर दास रहे जिन्होंने पाँच साल का कार्यकाल पूरा किया है। Jharkhand में डायबिटीज की नई दवा देगी राहत। डायबिटीज के मरीजों के लिए पहले के मुकाबले ज़्यादा कारगर दवा पर खोज चल रही है। इससे ब्लड शुगर घटाने के साथ ही इससे संबंधित अन्य बीमारियों की परेशानियों पर भी बेहतर तरीके से काम किया जा सकेगा। यह कहना है आरएसएसडीआई के राष्ट्रीय महासचिव डॉक्टर संजय अग्रवाल का। वह शनिवार को Jharkhand चैप्टर के दो दिवसीय सम्मेलन में बोल रहे थे। उन्होंने कहा है कि कोरोना की वजह से दो सालों में डायबिटीज के मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ी है। लातेहार में पत्थलगड़ी का बोर्ड हटाने से भड़के लोगों ने डीएसपी आवास में जड़ा ताला। Jharkhand के लातेहार जिले के महुआ डांड प्रखंड के छेछारी परगना के सदस्यों द्वारा रविवार की शाम महुआ डांड डीएसपी राजेश कुजूर के आवास का घेराव किया गया। छेछारी परगना के सदस्यों ने नारा लगाते हुए डीएसपी राजेश कुजूर को आवास से बाहर निकालकर गेट पर ताला जड़ दिया और प्रशासन द्वारा उखाड़े गए पत्थलगड़ी बोर्ड को उसी स्थान पर लगाने की मांग करते रहे। इस दौरान उन्होंने जमकर नारेबाजी की। बता दें, बेल मरियानुस कुजूर ने कहा है कि हम लोगों द्वारा पांचवी अनुसूचित क्षेत्र को लेकर बिरसा चौक और संत जोसेफ चौक पर पत्थलगड़ी का बोर्ड लगाया था, उसे प्रशासन द्वारा शनिवार को उखाड़ कर थाना लाया गया है। बोकारो में फुटबॉल मैदान में वज्रपात, एक की मौत। Jharkhand के बोकारो जिले के गोमियो थाना अंतर्गत हजारी पंचायत के हजारी गांव में रविवार को दोपहर में बारिश हो रही थी। इसी दौरान बिजली गिरने से एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। इस युवक का नाम विशांत बताया जा रहा है। घायल होने के बाद उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। माता पिता को यकीन नहीं हो रहा था, इस कारण उन्होंने कई अस्पतालों में ले जाकर जांच कराई, लेकिन सभी ने उसे मृत घोषित किया। Jharkhand में कर्मा पूजा की तैयारी। Jharkhand की क्षेत्रीय लोक कला एवं सांस्कृतिक त्योहारों के प्रति लोगों में जागरूकता लाने की मुहिम शुरू कर दी गई है। इसे लेकर Jharkhand की संस्कृति और प्रकृति आधारित पर्व कर्मा को मनाए जाने को लेकर झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के द्वारा तैयारी की जा रही है। इसे लेकर बैठक के माध्यम से आने वाले दिनों में कर्मा पर्व को सामूहिक रूप से मनाया जाएगा। एक सितंबर को बगोदर स्टेडियम में कर्मा महोत्सव मनाया जाएगा। बेहतर प्रदर्शन करने वाली टोली को समिति की ओर से सम्मानित भी किया जाएगा।
बेतला नेशनल पार्क में सात लेयर सिक्योरिटी से बचाव। लातेहार जिले के बेतला नेशनल पार्क के जंगलों और जानवरों को नुकसान पहुँचाने वालों की अब खैर नहीं। मानसून के दौरान वर्तमान समय में वन प्रबंधन अपराधियों पर लगाम कसने की बड़ी मुहिम चला रहा है। आधुनिक तकनीकी का उपयोग करते हुए सुरक्षा व्यवस्था इतनी सख्त कर दी गई है कि अपराधियों को बचना नामुमकिन है। जंगल में घुसते ही अपराधी सलाखों के पीछे नजर आने लगेंगे। बता दें, national tiger conservation authority NTCA की गाइडलाइन व वरीय पदाधिकारियों के निर्देश पर बेतला नेशनल पार्क में सात स्तरीय सुरक्षा व्यवस्था लागू कर दी गई है। dumka के लोगों में गुस्सा, बाजार कराया बंद। Jharkhand की उपराजधानी dumka के जरुआडीह की बेटी जिंदगी की जंग हार गई है। उसने रिम्स में दम तोड़ दिया। उसकी मौत की खबर मिलने पर dumka में लोगों का गुस्सा फूट पड़ा। लोग सड़क पर उतर गए, बाजार को बंद करा दिया। भीड़ के उग्र तेवर को देख पुलिस प्रशासन को फ्लैग मार्च करना पड़ा और भीड़ को उस इलाके में जाने से पहले ही रोक दिया गया जिस इलाके में आरोपी के साथ साथ मृतक का घर है। एक तरफा प्यार में विफल रहने के बाद शाहरुख हुसैन नामक युवक ने बारहवीं की छात्रा पर गत 23 अगस्त 2022 को पेट्रोल छिड़क कर उसके ही घर में जिंदा जला दिया था। पश्चिमी सिंहभूम में जमीन विवाद में दिव्यांग बच्चे को मार डाला। पश्चिमी सिंहभूम जिले के मझगांव के कुम्हार डोंगी थाना क्षेत्र में जमीन विवाद के कारण एक चौदह वर्षीय दिव्यांग बच्चे की गला रेत कर हत्या कर दी गई है। मामले का खुलासा तब हुआ जब रविवार की सुबह कुम्हार डोंगी थाना क्षेत्र के दीकूबालकंड गाँव के लोग शौच के लिए तालाब की ओर जा रहे थे। इस दौरान उन्होंने मझगांवा भलाडी मुख्य सड़क के किनारे एक बच्चे का शव पड़ा हुआ देखा। उन्होंने इसकी सूचना थाना को दी। Hemant Soren के इस्तीफे का श्रेय कौन लेगा, उलझे Jharkhand बीजेपी। मुख्यमंत्री Hemant Soren द्वारा अनगड़ा में पत्थर खदान लेने के मामले में परेशानियों में फंसे मुख्यमंत्री Hemant Soren के खिलाफ भाजपा की गतिविधियां सुस्त है। भारतीय जनता पार्टी की शिकायत पर राज्यपाल के निर्देश पर चुनाव आयोग द्वारा मंतव्य भी दिया जा चुका है। ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मामला पाए जाने पर मुख्यमंत्री Hemant Soren की सदस्यता जाना तय है। चार दिनों से राज्यपाल के पास चुनाव आयोग की अनुशंसा पड़ी है, लेकिन भाजपा नेता इस पर कार्रवाई के लिए राज्यपाल से कोई अनुरोध तक नहीं कर रहे। यह किसी रणनीति से ज़्यादा पार्टी के अंदर कई गुटों की मौजूदगी का परिणाम लग रहा है। लोहरदगा में आधार कार्ड से धराए पांच चोर। Jharkhand के लोहरदगा जिले के भंडरा थाना क्षेत्र के कचमची चौक स्थित कमलेश साहू के मोबाइल दुकान में चोरी की घटना को अंजाम देने वाले अपराधियों को स्थानीय ग्रामीणों ने पकड़कर रविवार को भंडरा थाना पुलिस को सौंप दिया। चोरी की घटना को अंजाम देने पहुँचे पाँच अपराधियों को ग्रामीणों ने जमकर पिटाई की है। साथ ही उनके घर से भंडरा चट्टी कचमची के विभिन्न मोबाइल दुकान से चोरी के mobile phone, Bluetooth speaker, charger, screen guard समेत अन्य उपकरण को जब्त कर पुलिस को सौंप दिया है।
छह दिनों से पानी की किल्लत। मोराबादी स्थित हरिहर सिंह रोड और दिव्यान इलाके में पिछले छह दिनों से जल संकट की स्थिति उत्पन्न हो गई है। तीन से चार हजार की आबादी को पर्याप्त रूप से पानी भी नहीं मिल रहा, जिसके कारण लोगों को काफ़ी दिक्कत हो रही है। रविवार को भी इस इलाके में पर्याप्त रूप से जलापूर्ति नहीं हो पाई। अवकाश का दिन होने के कारण लोगों को बिन पानी काफ़ी समस्या उठानी पड़ी, विशेषकर दैनिक कार्य प्रभावित हुए। निर्मल कॉलेज में सर्वाइकल कैंसर पर व्याख्यान। निर्मल कॉलेज में रविवार को सर्वाइकल कैंसर पर व्याख्यान का आयोजन किया गया। इसमें डॉक्टर सौम्या ने सर्वाइकल कैंसर क्या है इस पर विस्तार से बताया। उन्होंने कहा है कि यह एक घातक ट्यूमर है जो गर्भाशय ग्रीवा की कोशिकाओं से उत्पन्न होता है। इससे कैसे बचा जा सकता है, इसके उपाय भी उन्होंने बताए। मौके पर छात्राओं ने कई सवाल भी पूछे, जिनके जवाब डॉक्टर सौम्या ने दिए। कार्यक्रम में प्राचार्य डॉक्टर सिस्टम ज्योति, उप प्राचार्य सभी मौजूद थे। पंचघाघ, उलुंग फॉल और पेरवा घाघ में लतरातू डैम की तर्ज पर बनेंगे गेस्ट हाउस। उपायुक्त खूंटी जिले के पंचघाघ, उलुंग फॉल और पेरवा घाघ में लतरातू डैम की तर्ज पर गेस्ट हाउस बनाए जाएंगे। यह जानकारी डीसी शशि रंजन ने दी। उन्होंने कहा है कि इससे पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा, दूसरे जिलों और प्रदेशों से पहुंचने वाले सैलानियों की संख्या बढ़ेगी। इससे गांव के लोगों को रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। खूंटी जिला विकास की राह पर अग्रसर होगा। बता दें कि एक दिन पहले Hemant Soren सरकार की पूरी टीम लतरातू डैम पहुंची थी। सरकार के सभी मंत्रियों और विधायकों ने लतरातू डैम में बोटिंग की है। गुमला के टांगीनाथ धाम का निरीक्षण। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की उत्खनन शाखा पटना की टीम ने गुमला जिले के डुमरी प्रखंड स्थित बाबा टांगीनाथ धाम पुरातात्विक स्थल का निरीक्षण किया। निरीक्षण के उपरांत उत्खनन शाखा पटना के अधीक्षक पुरातात्विक डॉक्टर राजेंद्र देहुरी ने पुरातात्विक स्थल की ऐतिहासिकता और उपलब्ध प्रमाणों तथा अवशेषों को देखकर प्रसन्नता व्यक्त की। इस क्षेत्र की महत्वपूर्ण ऐतिहासिक धरोहर के संदर्भ में व्याख्यायित व महत्वपूर्ण बताया। उन्होंने कहा है कि टीम का उद्देश्य बाबा टांगीनाथ धाम के आसपास स्थित अन्य पुरातात्विक महत्व के स्थल एवं स्मारकों को चिन्हित कर भविष्य की कार्ययोजना बनाना है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.